एक बड़ी पुरानी कावात है आप तो मियां हफता हजारी और घर में रोए कर्मों की मारी इमरान खान की सूपर बेजजती हो गई चीन में वैसे तो आपको पता ही है चीन गया हुआ है कटोरा खान कटोरा लेकर लेकिन ये सोच रहा था कि उसकी सवारी निकलेगी सांसे उस इजजत मिलेगी पर ये क्या कर दिया चीन ने चीन ने तो बिल्कूल आउकाद याद दिला दी और 2019 की घटना को एक बार फिर से दोहरा दिया है जानेंगे इमरान खान के साथ क्या हुआ है दोहरी वेजती तो वहीं दूसरी तरफ टाटा अब क्यों खिलाफ खड़ा हो गय एलन मस्क के और आखिर भारत सरकार ने क्यों रिजेक्ट कर दिया क्या है मामला जानेंगे इन खबरों को विस्तार से ये जो तस्वीर देख रहे हैं इमरान खान की इमरान खान पहुंचा चीन इस बार अच्छी बात है कि अपने एरलाइन से गया है पिछली भार तो अमेर और सौधी अरप को कुछ बुरा लग गया था तो बीच रास्ते में ही इमरान खान को छोड़कर वो प्लेन वापस आगया था फैर जाने दीजे उस बात को अब ये देखिए ये तीन बंदे खड़े हैं एक कुरेसी है बीच में इमरान खान है और एक ऐसा लग रहा है जैस मोटा माल मिल जाएगा और दूसरा ये सोच कर गया था कि जिन्पिंग के साथ मुलाकात हो जाएगी जिन्पिंग को मना लेंगे कि पुतिन के साथ भी मुलाकात हो जाए और उसके बाद भारत के खिलाफ कुछ बड़ी-बड़ी प्लानिंग करेंगे वैसे सोचने का क्या है सोजने में कौन सा पैसा लगता है इम्रान खान ने बहुत कुछ सोच लिया इम्रान खान ने ये भी सोचा कि बिल्कुल रेड कार्पेट की तरह उसकी स्वागत में चीनी निगाहें बिच जाएंगी पर ऐसा कुछ होता हुआ नहीं दिखा एक तो इमरान खान की नव उस तरहिके से कोई स्वागत हुई और वहीं दूसरी तरफ इमरान खान को बार बार महामारी के परिछन के दोर से गुजरना तो पड़ी रहा है पर सबसे बड़ी बाती ये है कि इमरान खान ये सोच कर गया कि चलो मेरी जिनपिंग के साथ उसके अधिकारियों के साथ मुलाकात होगी बैठक होगी लेकिन इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि एक साधारन अधिकारी भी नहीं मिला आमने सामने इमरान खान से ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर ये बैठा हुआ है ची वर्च्वली चीन के कोई भी अधिकारी हो वो इमरान खान से सीधे सीधे नहीं मिल रहे हैं अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इमरान खान की क्या इस्तिती है चीन के अंदर वहीं पुतिन से सारे अधिकारी मिल रहे हैं सारे लोग मिल रहे हैं जिनपिंग भी मिल रहे हैं वैसे आपको बता दें पाकिस्तान और इम्रान खान की ये बेज़ती कोई नई नहीं हुई है 2019 में भी इसी तरह की बेज़ती पाकिस्तान के परदान मंत्री इम्रान खान की हुई थी लेकिन अब तो आदत सी पड़ गई है ऐसा लगता है जैसे बिन बुलाए बारात में घुसाए हूँ तस्वीरों को देख कर तो यही लग रहा है वैसे चीन गुलामों के साथ गुलामों की तरह ही वैवार करता है यह कई बार देखने को भी मिल चुका है पर इन सब के बीच आप बड़ी खबर निकल कर आई है कि एलन मस्क के रिक्वेस्ट को भारत ने रिजेक्ट कर दिया है और रिजेक्ट करने के बाद बवाल और बढ़ा है बवाल इतना बढ़ गया है कि अब टाटा और महिंद्रा भी सामने आ गए हैं टाटा महिंद्रा और एलन मस्क जम कर लड़ रहे हैं जैसा कि हमने आपको पहले बताया है एलन मस्क अपने इलक्रिक कार को भारत के अंदर लाउंच करना चाहता है और एलन मस्क का डिमांड यह है कि जो आप टेक्स लेते हो वो टेक्स कर दो कम यानि इंस निम्पोर्ट ड्यूटी कर दो बेहद कम इंपोर्ट ड्यूटी इतनी कम कर दो कि हमारे कार खरीदे जा सके लोग वहाँ पर खरीदे भारत में इंपोर्ट ड्यूटी लगने के बाद कार के दामों में बड़ा इजाफा हो जाता है और बड़ा इजाफा होने के बाद बहुत कम भी केंगे ऐसे में आप हमारे लिए इं सेंबलिंग यूनिट डाल दो ताकि आप यहीं पर काम करो तो आप यहां के नियुमों के अनुसार चल सको इंपोर्ट ड्यूटी भी आपको नहीं उस तरह की लगेगी आपको फाइदा होगा जैसे आप चीन में करते हो चीन ने भी यही किया था चीन ने जमीन थोड़ी सस्त प्रृशज ने कुछ इंसेंटिव दिये और टेस्ते इसला ने वहां मैनुृफेक्चर करना स्ट counties चीन से समस्या नहीं करना चले यह कि यहां बस फिरी का मौल उसे लुट है बारत यह की स Sounds Sm उनीट को उस कंपनी को जो तरतों के अनुसार भारत में कार वगेरा बनाएं और इसी स्कीम के तहत जिसे फेम कहा जाता है महिंद्रा भी कार प्रोडक्शन में उत्रा है और इस स्कीम के लिए टाटा मोटर्स ने भी अलग से काम करना सुरू कर दिया है भारत की एक लॉबी है जो चाहती है कि टेसला कारे भारत में बने और एक लॉबी है जो ये चाहती है कि भारत में कम से कम लॉंच हो जाए ताकि खरीदे जा सके एलन मस्क इसी लॉबी का फाइदा उठाना चाहता है जो ये चाहते हैं कि चाहे गवर्मेंट कुछ भी करे लेकिन ये कार लॉंच हो डाइरेक्टली कि आप हमारे यहां आओ और हमारे यहां आकर कार लगाओ लेकिन अब यह लड़ाई बढ़ चुकी है और इस बढ़ती हुई लड़ाई में अब टाटा महिंद्रा इस जंग में खूद गए हैं अब इनका यह कहना है कि फेम के तहत हम बना ही रहे हैं फिर सरका सरकार को दवाब में कोई जरूरत नहीं है अभी अगर टेसला की इलेक्टरिक कारें आती है तो यह कारें कौन खरीदेगा वो खरीदेगा जो बहुत ही जादा धनी हो करीब 25 लाग की गाड़ी अगर खरीदनी है तो इनसान के पास 2 करोड रुपए होने चाहिए यानि अप मिडिल क्लास खरीदेंगे सस्तिकारों को आपर मिडिल क्लास बहुत बड़ी संख्या में भारत में नहीं है ऐसे में अगर टेसला को हम अपने देश में एंटरी देते हैं और हमें कोई फाइदा नहीं मिलता है तो फिर हम क्यों माने उसकी बात जब हमारे ही लोगों को हुचाएंगे इसी स्कीम के तहद टेसला फाइदा नहीं उठाना चाहता है बलकि इलक्रिक कारों में इंपोर्ट ड्यूटी को फ्री करके फाइदा उठाना चाहता है और सबसे बड़ी बात यह है कि टेसला के ऐसा करने के बाद अब मर्सडीज भी यहीं मांग कर रही है औ सरकार को लेकिन इस बार सरकार प्रेसर में नहीं आ रही है और सरकार ने यह फैसला लिया है कि वो टेसला के परपोजल को ही रीजेक्ट कर देगी अगर टेसला को काम करना है भारत में तो यहां के नियमों के अनुसार करना होगा और ऐसे में सरकार को पूरा सपोर्ट मिल र कमेंट कर अपनी राय चुरूर बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ